हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका iTi se naukri चैनल में। तो uprvunl का प्रैक्टिस सेट हम करा रहे हैं। तो प्रैक्टिस सेट में आपका ये पार्ट थ्री है, बाकी दो पार्ट भी आप देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके 25 टेक्निकल प्रश्न है यहाँ पे और उसके उत्तर हैं, और आपको उसमें समझाया जाएगा कि ये किस तरीके से काम करते हैं। सिर्फ ये आप किताबों में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये किताबी भाषा नहीं है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या होता है, कैसे होता है। किताब में तो आप किताब में भी नॉर्मली पढ़ सकते हैं, लेकिन उसके बारे में आपको समझाऊंगा भी कि इसमें पूरी पूरी डेफिनेशन क्या है। तो हम पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन है पहला, रेती किस चीज़ की बनी होती है? रेती मतलब हमारे यहाँ पे फाइल से होता है। फाइल जिसके द्वारा हम किसी धातु को घिस के छोटे छोटे कणों के रूप में काटते हैं, उसको हम रेती कहते हैं। तो हमारा option A stainless steel, option B मृदु स्टील, मृदु स्टील को यहाँ पे माइल्ड स्टील भी कहते हैं, और option C high carbon steel, या डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी होगा हाई कार्बन स्टील। अब दोस्तों कोई भी कटिंग टूल हो, चाहे वो ड्रिल हो, चाहे वो रीमर हो, चाहे वो हेक्सा ब्लेड हो, वो ज़्यादातर हमारे हार्ड मेटल से बनाया जाता है। और हाई हार्ड मेटल जो हमारा होता है हाई कार्बन स्टील होता है, एच सी एस इसको कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। और एक होता है एच एस एस यानी हाई स्पीड स्टील। तो हाई स्पीड स्टील ज़्यादा हार्ड होता है और ये नॉर्मली जो हमारा होता है हाई कार्बन स्टील कटिंग टूलों के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सोल्डरिंग। सोल्डरिंग की फिलर धातु होती है। फिलर धातु से दोस्तों मतलब यहाँ पे है कि जिस धातु को पिघला कर जॉइंट को मजबूत बनाया जाता है, यानी कोई दो पार्ट हमारे जोड़ने हैं, उनको जोड़ने के लिए जिस मेटल का प्रयोग किया जाता है उसको क्या कहते हैं, ये पूछ रहा है। तो हमारा ऑप्शन ए है स्पेल्टर, ऑप्शन बी सोल्डर और ऑप्शन सी ए या बी दोनों। तो इनमें से दोस्तों हमारा ऑप्शन सी ए है स्पेल्टर। स्पेल्टर मतलब वो धातु होती है जिसके द्वारा हम किसी ज्वाइंट को लगाने के लिए उस धातु को पिघला देते हैं और उसकी अशुद्धियों को दूर करने के लिए उसमें फ्लेक्स भी मिला देते हैं। सोल्डरिंग और ब्रेजिंग दोनों में ही स्पेल्टर का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन, अब अब तीसरे क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, ब्लैक स्मिथ द्वारा प्रयोग में लाने वाले पैटर्न और गर्म जाबों की मार्किंग और मेजरिंग के लिए किस प्रकार के रूल का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों ब्लैक स्मिथ शॉप जो होता है उसको फोर्जिंग शॉप भी कहते हैं, या हिंदी में आप उसको लोहार खाना भी कह सकते हैं। तो जहाँ लोहार के यहाँ काम होता है या गर्म भट्टी में जॉब को पीट पीट के काम होता है, वो ब्लैक स्मिथी सेक्शन के अंतर्गत आता है। तो वहाँ पे हमारा जो दोस्तों होता है श्रिंक रूल का प्रयोग होता है, यानी गर्म अवस्था में प्रयोग होने वाले जो हमारा है वो श्रिंक रूल है। ओके दोस्तों, अब चौथे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा स्क्राइबर के पॉइंट का कोड होता है, option A thirty, option B sixty, या ऑप्शन सी बारह से पंद्रह डिग्री, या ऑप्शन डी पाँच से दस डिग्री। तो दोस्तों स्क्राइबर जो होता है वो आपने देखा होगा surface gauge में लगा होता है। इसके बारे में मैंने बहुत ही अच्छा वीडियो डाला, उसको देख लीजिए, बहुत ही अच्छा आपके काम आएगा, आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन सी बारह से पंद्रह डिग्री। स्क्राइबर जो होता है वो इस कंडीशन में बना होता है, नब्बे डिग्री पे यहाँ पे मुड़ा होता है, ये नब्बे डिग्री का होता है। लेकिन हमसे स्क्राइबर का मुड़ा हुआ एंगल नहीं पूछ रहा, हमसे स्क्राइबर का पॉइंट, पॉइंट मतलब ये जिससे वो स्क्रैच डालता है, ये इसका स्क्राइबर का पॉइंट होता है, ये हमारा बारह से पंद्रह होता है।
तो दोस्तों ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Cross pin hammer, cross pin hammer के बारे में पूछ रहा है। क्रॉस पिन हैमर की हैंडल की, हैमर की पिन होती है, पिन के बारे में पूछ रहा है। ऑप्शन ए हैंडल के कोण में, हैंडल के सीध में, ये हैंडल के क्रॉस में, ये हैंडल की ओर मुड़ी होती। तो जैसे मैंने दोस्तों आपको बताया क्रॉस पिन हैमर हो या आपका जो होता है स्ट्रेट पिन हैमर, दोनों स्ट्रेट पिन हैमर की जो पिन होगी वो हैंडल की सीध में होगी और जो क्रॉस पिन हैमर की पिन होगी वो हैंडल की क्रॉस में होगी। मतलब यहाँ हैंडल से आप ले सकते हैं, सीध वाले में हैंडल सीधा होगा और क्रॉस पिन वाले में क्रॉस। मतलब ये हैमर हमारा ऐसा बना होता है, ये मान लीजिए हैमर है, ये हमारा पिन होती है हैमर की, तो ये, ये क्रॉस पिन हैमर की जो है ये हैंडल की क्रॉस में ही बनी होगी। तो दोस्तों हो गया ये क्रॉस पिन हैमर। अब हम छठवें क्वेश्चन की तरफ आते हैं। हैंड वाइस का प्रयोग किया जाता है। हैंड से जैसे ही दोस्तों आपको आ रहा होगा फीलिंग कि हैंड का मतलब क्या हम हाथों के द्वारा जिसको यूज करें, बिल्कुल नॉर्मली यूज कर सकते हैं, उसको हैवी वर्क के लिए प्रयोग नहीं। तो जैसे ऑप्शन है हैवी जॉबों को फिक्स करने के लिए, बी नट बोल्ट को टाइट करने के लिए, सी गोल जॉबों को पकड़ने के लिए, या छोटे छोटे कार को करने के लिए, डी। तो दोस्तों हमने बताया कि हाथ से प्रयोग करते हैं तो जाहिर सी बात है हाथ से हम छोटी छोटी चीज़ों को कर सकते हैं, तो ऑप्शन डी इसका सही होगा। छोटे छोटे कार्यों को करने के लिए जो है हमारा वो हैंड वाइस का प्रयोग किया जाता है। सातवां क्वेश्चन हमारा है वाइस क्लैंपों का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों वाइस क्लैंपों का प्रयोग वहाँ किया जाता है जैसे हम कोई जॉब को फिनिशिंग दे रहे हैं और बेंच वाइस में उसको बांधना है, तो उसकी फेस सरफेस जो है वो डायरेक्ट जो है जॉब प्लेट से टच ना हो, क्योंकि जॉब प्लेट टूल स्टील की बनी होती है वो हार्ड होती है और उसमें अगर हमारा फिनिश जॉब डायरेक्ट बांध देंगे तो हमारा ख़राब हो जाएगा। तो उसकी जॉब की फिनिश हुई सरफेसों को बचाने के लिए, जो सर्फ जॉब की फिनिश हुई सरफेसों को बचाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। बटरेस थ्रेड, थ्रेड से बहुत ही क्वेश्चन आते रहते हैं, तो बटरेस थ्रेड के बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा। तो इसमें पूछ रहा है बटरेस थ्रेड का एंगल कितना होता है, A thirty degree, B forty five, C sixty और डी फिफ्टी फाइव। तो बटरेस थ्रेड का जो एंगल होता है वो फोर्टी फाइव डिग्री होता है, लेकिन इसका टेपर अगर पूछ ले इसका टेपर कितना होता है तो वो होता है साठ डिग्री। इसका टेपर जो होता है वो साठ डिग्री होता है। और बटरेस थ्रेड का प्रयोग कहाँ किया जाता है, quick release, quick release, quick release bench vice में इसका प्रयोग किया जाता है। तो क्विक रिलीज बेंच वाइस वहाँ प्रयोग की जाती है जहाँ मास प्रोडक्शन हो और उसमें हाफ नट लगा होता है, उसकी मदद से हम उसको तुरंत खोल लेते हैं और तुरंत उसको टाइट कर लेते हैं, उसमें हमें पूरा स्पेंडल घुमाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नट हैंड वाइस के लिए प्रयोग किया जाता है? हैंड वाइस आप जानते होंगे, हैंड वाइस जैसे मैंने आपको बताया अभी पिछले क्वेश्चन में कि छोटे-छोटे कार्यों के लिए प्रयोग की जाती है, तो जाहिर सी बात है उसमें ऐसा नट प्रयोग करेंगे जो आसानी से हाथ के द्वारा खुल जा सके। तो हाथ के द्वारा हमारा विंग नट खोला जाता है। जैसे आपने हेक्सा में देखोगे, अगर एक क्वेश्चन आ जाता है कि हेक्सा में कौन सा नट प्रयोग किया जाता है हेक्सा ब्लेड को टाइट करने के लिए, तो वहाँ भी विंग नट होगा और यहाँ भी विंग नट होगा। विंग नट का आकार ऐसा होता है दोस्तों, ये इसके विंग टाइप के बने होते हैं और इसी विंग को आप हाथ से टाइट कर सकते हैं। आपने बहुत ही ने देखा होगा, तो इसका विंग नट दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, सेमी परमानेंट फास्टनर को अलग करने के लिए क्या किया जा सकता है? तो ऑप्शन है हल्का गर्म करके अलग किया जा सकता है, ऑप्शन बी अलग आसानी से अलग किया जा सकता है, सी आसानी से अलग नहीं किया जा सकता, किस और डी किसी भी साधन से अलग नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों अलग तो सभी चीज़ों को किया जा सकता है, लेकिन यहाँ सेमी परमानेंट फास्टनर को आप हल्का सा गर्म करके भी अलग कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन जो है ए सही होगा कि इसको आसानी से आप हल्का सा गर्म कर दीजिए और फास्टनर आपका जो है पिघल जाता है और आसानी से आपका जॉब अलग हो जाता है। तो दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आईएसओ थ्रेड का रूट कितना होता है? आईएसओ का मतलब होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, या इसको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्ड भी कहते हैं। तो इसका जो रूट होता है, पहले आप रूट के बारे में जान लीजिए। जैसे ये हमारी थ्रेड बनी होती है तो ये जो ऊपर का भाग होता है इसको हम क्रस्ट कहते हैं, क्रस्ट। और ये जो नीचे का भाग होता है, जो सबसे निचली सतह होती है, इसको हम रूट कहते हैं। तो जिस थ्रेड का रूट गुलाई में होता है आईएसओ थ्रेड। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्टील की नॉर्मलाइजिंग का उद्देश्य होता है ए उत्पन्न स्ट्रेस को दूर करना, बी मशीनेबिलिटी को बढ़ाना, सी स्टील को सॉफ्ट करना, डी टफनेस को बढ़ाना और ब्रिटलनेस को कम करना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ऑप्शन ए हमारा सही है कि उत्पन्न स्ट्रेसों को दूर करने के लिए नॉर्मलाइजिंग का प्रयोग जो है वो किया जाता है। रस साइनाइडिंग और नाइट्राइडिंग निम्नलिखित में से किसकी दो विधियां हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन है, एक है हार्डनिंग, दूसरा case hardening, option three tempering या ऑप्शन डी नॉर्मलाइजिंग। तो दोस्तों जो साइनाइडिंग और नाइट्राइडिंग ये जो आती हैं ये केस हार्डनिंग की प्रक्रिया है। केस हार्डनिंग क्या होता है कि सॉफ्ट स्टील जो होती है उसकी ऊपरी सतह को, मतलब वो पूरी तरीके से हार्ड नहीं करता, सिर्फ उसके केस को हार्ड करता है। केस का मतलब होता है ऊपरी सतह, उसको हार्ड करने के लिए नाइट्राइडिंग और साइनाइडिंग विधियाँ प्रयोग की जाती हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, हाई स्पीड स्टील को टेम्पर्ड किया जाता है। तो हाई स्पीड स्टील को इसमें कुछ बताने लायक नहीं है, सीधा सा क्वेश्चन आपको याद ही करना पड़ेगा। 550 से लेकर 600 डिग्री तक, 550 से लेकर 600 डिग्री तक जो जॉब होता है उसको टेम्पर्ड क्यों किया जाता है? ये टूल को हार्ड करने के बाद टेम्पर कर दिया जाता है ताकि उसकी भंगुरता को ख़त्म किया जा सके, यानी टेम्पर्ड जो होता है वो ब्रिटलनेस को कम करने के लिए किया जाता है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं एनीलिंग का उद्देश्य। तो एनीलिंग जो हमारा होता है उसका एनीलिंग का जैसे ऑप्शन दिया मशीनेबिलिटी को सुधार लाना, ऑप्शन बी चुंबकत्व में सुधार लाना और ऑप्शन सी हार्डनेस बढ़ाना, टफनेस बढ़ाना। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन ए है मशीनेबिलिटी का सुधार लाना, मतलब एनीलिंग का हमारा जो मेन उद्देश्य है वो हमारा मशीनेबिलिटी को सुधार लाना। मशीनेबिलिटी क्या होता है कि किसी जॉब में हम मशीनिंग की प्रक्रिया आसानी से कर सके, वही मशीनेबिलिटी कहलाता है।
लो कार्बन स्टील की सरफेस पर कार्बन की प्रतिशत मात्रा को बढ़ाने को क्या कहते हैं? हार्डनिंग, नाइट्राइडिंग, कार्बोराइजिंग। तो हमारा जो ऑप्शन सी है वो सही होगा, कार्बोराइजिंग। कार्बोराइजिंग के द्वारा क्या होता है, जैसे कि मैंने बताया कि लो कार्बन स्टील को अगर हमें यूज करना है हाई कार्बन स्टील की तरह, तो उसमें हम सरफेस पर केवल उसके केस को हार्ड करते हैं। तो कार्बोराइजिंग के द्वारा हम केवल उसकी सरफेस को हार्ड कर लेते हैं, जाकि वो ज़्यादा देर तक काम करती है और ये दूसरों पर स्क्रैच डालती, खुद अपना सुरक्षित रहती है, यानी खुद हार्ड हो जाती है। और ये सॉफ्ट इसका जबकि होता है, लेकिन ये केवल ऊपरी परत को हार्ड करता है कार्बोराइजिंग के द्वारा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं, टेल स्टॉक। टेल स्टॉक की बैरल की नोच पर कौन सा टेपर दिया जाता है? तो option A Morse taper, B Journeau taper, C brown and sharp taper और डी मैट्रिक टेपर। तो ऑप्शन ए इसका सही ऑप्शन है मोर्स टेपर। अगर कभी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मोर्स टेपर का एंगल कितना होता है, तो मोर्स टेपर का एंगल तीन डिग्री होता है। मोर्स टेपर का एंगल तीन डिग्री होता है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लेथ का बेड किस धातु का बना होता है? लेथ का bed A cast iron, B mild steel, C high carbon steel या डी एलॉय स्टील। तो दोस्तों आपको बता देता हूँ कि ये कास्ट आयरन का बना होता है। कास्ट आयरन का क्यों बना होता है? कास्ट आयरन का बने होने के कारण कास्ट आयरन आपने सुना होगा कि भंगुर होता है, लेकिन कास्ट आयरन की एक और अच्छे गुण होती है कि उसके अंदर कंपन सहने की क्षमता होती है, यानी कंप्रेसिबिलिटी उसके अंदर अधिक होती है। इसलिए अधिकतर जो मशीनें होती हैं उनके बेड जो होते हैं वो कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। फेस प्लेट को पकड़ा जाता है। दोस्तों बहुत से ऑपरेशन करने के लिए हमें फेस प्लेट का भी यूज करना पड़ता है। तो सही ऑप्शन है वो हेड स्टॉक के स्पेंडल पर। हेड स्टॉक के स्पेंडल पर हम फेस प्लेट को पकड़ लेते हैं और उसके द्वारा हम ऑपरेशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा बीसवां है, गोलाकार जॉब की लोकेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा लोकेटर अधिक उपयुक्त होता है? तो कोई भी गोल जॉब के लिए अधिकतर आपने देखा होगा वी शेप का ही प्रयोग होता है। तो यहाँ pin type, wedge type, V locator, adjustable, stop locator, लेकिन इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हमारा होगा वी, वी लोकेटर। वी मतलब ऐसा वी शेप होता है और यहाँ पे गोल कोई भी जॉब आप उसमें रख सकते हैं, तो वही उसको अच्छे से लोकेट कर पाएगा। जैसे कि आप जानते होंगे कि बी ब्लॉक के बारे में, बी ब्लॉक हमारा ऐसा होता है एम आकार का, तो यहाँ पे हम कोई भी जॉब रख के उस पर मार्किंग करते हैं या कोई भी ऑपरेशन हम उसके द्वारा कर सकते हैं। तो वी टाइप लोकेटर का प्रयोग हम गोल जॉब को लोकेट करने के लिए करते हैं। अब इक्कीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग बहु उत्पादन टूल के संबंध में जॉब को क्लैंप करने के लिए। दोस्तों जैसे ही कभी आ जाए कि मास प्रोडक्शन, बहु उत्पादन का मतलब होता है मास प्रोडक्शन, तो वहाँ पे हमारा जो होगा जिग। जिग का मतलब होता है हम, हमने एक बार जिग को सेट कर दिया और बार बार उसी के थ्रू ऑपरेशन करते हैं, हमें बार बार मार्किंग करने की जरूरत नहीं होती, बस हमने जिग लगाया और जिग के द्वारा हमने ड्रिलिंग, रीमिंग, टैपिंग वगैरह सब कुछ इसके द्वारा कर सकते हैं। दोहरी कट फाइल का प्रयोग किया जाता है।
दोहरी कट फाइल का प्रयोग किया जाता है? तो चमड़े के लिए, स्टील के लिए, सख्त बोर्ड के लिए, लकड़ी के लिए। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, स्टील के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और लकड़ी के लिए जो हमारा रास्प कट। क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, हेक्सा ब्लेड की पिनों की लंबाई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बार एग्जामों में आया है ये। तो हेक्सा ब्लेड की जो लंबाई नापी जाती है ब्लेड की, जैसे ऑप्शन दे रहा है एक ब्लेड के अंत से दूसरे पिनहोल तक, बी ब्लेड के तीत के एक अंत से दूसरे अंत तक, ऑप्शन सी पिन होल के बीच की दूरी, और ऑप्शन डी पूरी लंबाई। तो बहुत से लोग इसमें पूरी लंबाई मार देते कि भाई पूरा लंबा है तो उतना ही तो होगा, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसका ऑप्शन होगा पिन होल के बीचों की दूरी। जो हेक्सा ब्लेड आपने देखा होगा उनमें दोनों तरफ पिन फंस होते हैं जिसकी मदद से उसको हेक्सा फ्रेम में फंसाया जाता है। तो उन पिनों के बीच की जो दूरी होती है वही हेक्सा ब्लेड की लंबाई होती है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से किस बोल्ट का हेड नहीं होता बल्कि दोनों ओर चूड़ियां कटी होती है? तो ऑप्शन सी हमारा सही है, डी स्टेड। स्टेड हमारा ऐसा बना होता है, इसमें दोनों तरफ थ्रेड कटी होती है, बीच में सैंग भी होती है, और इसमें किसी भी प्रकार का ना ऊपर साइड कोई हेड होता है ना नीचे साइड कोई हेड होता है। तो स्टेड में हमारा कोई भी हेड नहीं यूज होता है। आखिरी क्वेश्चन है हमारा, ए ग्रेड के बी ब्लॉक की लंबाई कितनी होती है? ए ग्रेड के बी ब्लॉक की लंबाई कितनी होती है? तो ए ग्रेड का जो बी ब्लॉक होता है, ऑप्शन ए इसमें दे रहा है एक सौ पचास एम एम, बी दो सौ एम एम, सी सौ एम एम या डी एक सौ बीस एम एम। तो ऑप्शन सी हमारा सौ एम एम तक, सौ एम एम तक हमारे ए ग्रेड वाले पाए जाते हैं, और हमारा बी ग्रेड वाले जो पाए जाते हैं वो पाँच सौ एम एम तक पाए जाते हैं, यानी सौ एम एम से ऊपर के जो पाए जाते हैं बी ब्लॉक वो बी ग्रेड के पाए जाते हैं। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको एक दो बार रिवीजन करिए, इसका आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, मैं आपको इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, और आप इसको जितने भी टेस्ट सीरीजें आप देख लेंगे आपको बहुत ही इसमें, क्योंकि मैं क्वेश्चन बिल्कुल छांट छांट के आपको लिए ला रहा हूँ, बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ। प्लीज़ अगर चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें दोस्तों, thank you.